ये देखिए, अब दिलीप मंडल के बाद मोहन भागवत जी ने भी तुलसीदास की रामायण को नकार दिया एक तरह से। मोहन भागवत ने कह दिया कि कुछ लोगों ने हमारे धर्म ग्रंथों में कुछ का कुछ लिख दिया, अपनी बात घुसेड़ दी, अपने स्वार्थ की बात घुसेड़ दी। बिल्कुल सही बात है। अफवाह कुछ ऐसे ही फैलती है। आपने वो गेम देखा होगा ना कि जैसे एक लाइन में बहुत सारे लोगों को खड़ा कर दिया जाता है, पहले वाले व्यक्ति को कुछ बात कान में कह दी जाती है और कहा जाता है कि आप अपने पीछे वाले को बताएं, फिर वो उसको पीछे वाले को बताता है और आखिरी वाले व्यक्ति तक पहुंचते पहुंचते वो बात का बतंगड़ बन चुका होता है। तो बात का बतंगड़ ऐसे ही बनता है, क्योंकि जितने भी धर्म ग्रंथ ये बताते हैं ना, ये धर्म ग्रंथ जो है किस फैक्ट के आधार पर, किसी सबूत के आधार पर तो लिखे नहीं गए। एक ने कोई कहानी सुनाई, फिर उसको दूसरे ने सुन के किसी दूसरे को सुना दी, फिर वो किसी और को सुनाने लगा। ऐसे करते करते वो उसमें बहुत सारी चीज़ें जुड़ती गई, परिस्थितियों के अनुसार, तमाम चीज़ों के अनुसार चीज़ें जोड़ते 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 किसी ने उसे जाकर बाद में लिख दिया। वाल्मीकि जी ने रामायण लिखी, ये कहा जाता है, हालांकि उनका भी नाम शर्मा बताया गया, उनका सरनेम भी। अब बात ये है कि उनकी लिखी रामायण का अनुवाद तुलसीदास दुबे जी ने किया। अब तुलसीदास दुबे जी ने जब किया तो उसमें उन्होंने अपनी बातें भी डाल दी और उसमें इस तरह से लिखा कि जो उनकी जाति है उसका फ़ायदा होता रहे, आगे कई सालों तक, जमानों तक होता रहे वो, और वो हुआ, उसका फ़ायदा बहुत ज़्यादा हुआ। तो हर कोई अपनी तरह से अपने फ़ायदे के लिए चीज़ों का इस्तेमाल करता है। अब मोदी जी को देख लीजिए ना, मोदी जी भी क्या कर रहे हैं कि भाई वो जो भी विदेश से कोई आता है तो उसको बताते हैं कि आप बुद्ध की धरती में आए हुए हैं, बुद्ध का संदेश लेकर जाएं। लेकिन भारत की जब बात होती है तो भारत वालों को कहते हैं कि यहाँ पर आपको राम, हिंदुत्व, तमाम सारी चीज़ें वो उसके लिए, उनके लिए सर्वोपरि होती है, प्रमुख बात होती है। तो मोहन भागवत जी ने जो बात अभी ये कही है इस समय, वो बात दरअसल सही है। हर कोई अपने स्वार्थ के अनुसार उसका इस्तेमाल कर रहा है। तो अब बात यह है कि संविधान का भी गलत तरीके से जो इस्तेमाल किया जाता है या फिर उसको गलत तरीके से उसको प्रयोग करके उसमें गड़बड़ियां करके जो है वो अब बहुत सारी चीज़ें होने लगी है। अब मोहन भागवत जी चाहे जो कह दें कि जिसमें जाति को गाली दी गई, बहुत सारी बातें गंदी गंदी लिखी गई, ऐसे धर्म ग्रंथ को अगर वो कह रहे हैं कि वो गलत तरीके से किसी ने उसमें अपनी बात घुसेड़ दी है, तो उनको ये बात भी समझना चाहिए कि वही मनुस्मृति भी, तो मनुस्मृति के लिए भी आप कुछ कहें, क्योंकि वहाँ पर भी इन्हीं जातियों के लिए, महिलाओं के लिए बहुत बुरी बुरी बातें लिखी हुई हैं।
और ये तो छोड़िए, न्याय का जो मंदिर होता है, न्यायालय, न्यायालय में जाके आपने मनुस्मृति खड़ी कर दी है, मनुस्मृति की वहाँ पर मूर्ति खड़ी रख कर दी है राजस्थान के न्यायालय में। इसका मतलब यह है कि मनुस्मृति के अनुसार वहाँ पर न्याय होगा। और अब बहुत सारे जो जज हैं वो उस मनुस्मृति की कई बातों को कोट भी करने लगे हैं अपनी जजमेंट में। ये तो छोड़िए, बीएचयू बनारस विश्वविद्यालय जो हिंदू विश्वविद्यालय, वहाँ के, वहाँ पर अब इस पर पीएचडी करवाई जा रही है। वहाँ पे जो इसके विभागाध्यक्ष हैं मिश्रा जी, वो कहते हैं कि ये तार्किक है। इसमें क्या तर्क है भाई? मनुस्मृति में क्या तर्क है? वहाँ पे उसमें कौन सी ऐसी वर्ण व्यवस्था, कौन सी तार्किक है? किसी को ऊपर आपने अपने स्वार्थ के अनुसार रख दिया, क्योंकि यही मोहन, मोहन भागवत है। इन्होंने ही कहा कि जो जातियाँ बनाई गई पंडितों ने, ब्राह्मणों ने अपने हिसाब से अपने स्वार्थ के अनुसार उसको जातियाँ बना दी और वो जाति के अनुसार अब व्यवहार वो करने लगे। चूँकि वो उन्होंने खुद लिखा इसलिए उसको ऊपर रख लिया। तो उसमें क्या तर्क है? तर्क सिर्फ स्वार्थ का तर्क है, तो और कोई दूसरा तर्क तो है नहीं, स्वार्थ का मामला है। तो ये सारी जो बातें हैं, और इसी वजह से अभी जो वर्डिक्ट आया है, जो, जो हाथरस पर जो अभी परिणाम आया है, जो रिजल्ट आया है, जो फैसला उन्होंने दिया है, वो उसमें इस बात की झलक साफ-साफ दिखती है कि उन्होंने उन विशेष जाति के लोगों को बचाने के लिए तमाम सारे तर्क गढ़ दिए कि भाई वो चूँकि उसी दिन नहीं मर गई बच्ची, अगर उसी दिन मर गई होती तो ये कहा जाता कि वो उसे मारना चाहते थे। अगर वो उस दिन नहीं मरी, आठ दिन बाद मरी, इसका मतलब ये है कि वो मारना नहीं चाहते थे। मतलब क्या भयानक गजब तरीका, गजब का उसमें तर्क है। जबकि यही बात निर्भया जो कि दिल्ली में जो कांड हुआ था, वो भी लड़की उसी दिन तो नहीं मर गई थी। तो फिर अगर वहाँ फांसी हो सकती है तो इसमें भी होना चाहिए। बात तो ऐसी है कि अगर न्याय सबके लिए आप बराबर कहते हैं, करते नहीं हैं, है सबके लिए बराबर लिखा गया है, लेकिन आप उसको अमल में नहीं लाते हैं, यही बात संविधान के लिए भी है, तो फिर आपको सोचना पड़ेगा। और ये तमाम सारी जो बातें हैं ये इसी पर निर्भर करती हैं। मतलब साफ है कि आप हर काम अपने स्वार्थ के अनुसार करते हैं, उसकी व्याख्या अपने स्वार्थ के अनुसार करते हैं और बाकी तमाम जातियों को इसमें जो है नीचे रखते हैं, उनका बुरा होता रहता है, हमेशा होता रहता है। तमाम आपके जितने भी फैसले होते हैं, तमाम जो योजनाएं होती है, बहुत सारी जो बातें होती है, सरकार जो इस वक्त चल रही है, कुछ खास लोगों के लिए फ़ायदे जो करवाए जा रहे हैं और तमाम सारे देश के लोगों का नुकसान जो करवाया जा रहा है, ये सब कुछ उन्हीं धर्म ग्रंथों से आता है जिसकी बात मोहन भागवत कर रहे हैं कि इसमें कुछ स्वार्थी तत्वों ने अपनी बातें घुसेड़ दी हैं। तो घुसेड़ दी है, उसमें आप भी शामिल हैं।